नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आशीष राजेंद्र कुमार। यानी आज 21 अक्टूबर है और देश आज फिर से चुनावी रंग में रंगा हुआ है। महाराष्ट्र और हरियाणा में विधानसभा चुनाव चल रहे हैं और ऐसे में हम बातचीत करेंगे महाराष्ट्र की प्रमुख सीट वर्ली के बारे में, जहां चुनाव जारी है। क्या इतिहास है इस सीट का और क्या अभी मौजूदा स्थिति उस सीट की बनी हुई है उसके बारे में, और कौन से वो दिग्गज नेता हैं जिनकी आ, जो दाव लगा है एक बार फिर से इस सीट के लिए कि इस सीट की जो सत्ता है वो किनके हाथों में जाएगी इन विधानसभा चुनावों के लिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो वर्ली महाराष्ट्र की जो विधानसभा सीट है, इसके Exit Poll को लाइव देखने के लिए आप ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक करें। उसके बाद हम चर्चा आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे कि क्या ताना बाना रहा है अब तक Maharashtra Worli सीट का। तो बता दें हम आपको कि महाराष्ट्र में विधानसभा चुनावों के लिए जैसे जिस तरीके से बताया मैंने आपको कि वोटिंग जारी है और चौबीस अक्टूबर को मतगणना शुरू होगी और शाम तक नतीजे आ जाएंगे इस सीट पर। तो Aaditya Thackeray यानी महाराष्ट्र चुनाव का एक प्रमुख चेहरा है, शिव सैनिकों ने तो उन्हें भविष्य का मुख्यमंत्री भी मान लिया है, वो इस सीट पर दाव खेल रहे हैं। इसके साथ ही यहाँ आपको देखने को मिलेगा जो कि महाराष्ट्र की दो सौ अट्ठासी सीटें उसके लिए बीजेपी और शिवसेना का गठबंधन एक तरफ और दूसरी ओर कांग्रेस और ncp का जो गठबंधन है वो आपको देखने को मिलेगा। इन चारों पार्टियों के जो गठबंधन जिस तरीके से बना है उसके बीच एक चुनावी दंगल है इस सीट के लिए। Aaditya Thackeray एक चेहरा है जो कि इस सीट पर प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं जीत के लिए। ncp के Suresh Mane हैं जो उनको टक्कर देने के लिए दूसरी ओर मौजूद हैं। अब बात करते हैं थोड़ा इस सीट के इतिहास के बारे में। तो 2014 की ओर मैं आपको लेके चल देता हूँ, वहाँ बताता हूँ कि 2014 में इस सीट का क्या इतिहास रहा था, कौन सी ऐसी पार्टी थी जिसको जीत मिली थी और कौन से वो नेता थे जिसको आ, सत्ता इस सीट पर बनी थी। तो 2014 की तरफ रुख करते हैं तो इस सीट पर 2014 में शिवसेना के सुनील शिंदे ने चुनाव जीता था। सुनील शिंदे को साठ हज़ार छः सौ पच्चीस वोट मिले थे, उन्हें चालीस फीसदी वोट प्राप्त हुए थे। दूसरे नंबर पर ncp के सचिन अहीर रहे थे जिनको सैंतीस हज़ार छः सौ तेरह वोट मिले थे। बता दें कि पिछली बार बीजेपी और शिवसेना अलग अलग चुनाव लड़ी थी। इस सीट पर बीजेपी के उम्मीदवार सुनील राणे को तीस हज़ार आठ सौ उनचास वोट मिले थे। दो हज़ार उन्नीस विधानसभा चुनाव में बीजेपी और शिवसेना दोनों मिलकर एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अब इस सीट पर इन दोनों पार्टियों के गठबंधन का भी जो एक पुरजोर है वो भी देखने को मिलेगा, क्योंकि शिवसेना का इससे पहले इस पर अधिकार था, सीट पर सत्ता थी शिवसेना की, और ऐसे में जब इनका गठबंधन बनता है जाहिर तौर पर बीजेपी जो देश की सत्ताधारी पार्टी है और दूसरी ओर जो शिवसेना है, तो कहीं ना कहीं उनका पलड़ा थोड़ा भारी सा दिखता हुआ नजर आ रहा है। तो दूसरी ओर अगर बातचीत की जाए तो जैसे कि कहा गया है कि जो चर्चाएं चल रही हैं कि देवेंद्र फडणवीस को दूसरा मौका या फिर ncp कांग्रेस पल, पलटे की बाजी को इस, इस तरीके की बातचीत चल रही है और कहा जा रहा है, तो उसके आधार पर भी देखा जाए तो एक वक्त में सत्ताधारी गठबंधन रहा। कांग्रेस और ncp ने अपने सीएम कैंडिडेट की घोषणा नहीं की है। ncp के अजित पवार की नज़रें सीएम की कुर्सी पर हैं, जो महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव चल रहा है उसके आधार पर फिलहाल जो मैं चर्चा कर रहा हूं। तो वहीं शिवसेना बीजेपी में शुरुआती रस्साकसी के बाद अब देवेंद्र फडणवीस के नाम पर सहमति बनती हुई दिख रही है और साफ तौर पर कहा जा रहा है कि अगर महाराष्ट्र में बीजेपी और शिवसेना का गठबंधन होता है तो फडणवीस मुख्यमंत्री के चेहरे के पद में रूप में आपको नजर आएंगे। तो वोटिंग जारी है और शाम तक भी ये वोटिंग चलेगी। चौबीस अक्टूबर को जैसे मैंने आपको बताया कि नतीजे आएंगे महाराष्ट्र की इस वर्ली विधानसभा सीट के, तो वो आपको उसके लिए भी आप हमारे साथ जुड़े रहिए और एक लिंक आपको ऊपर दिया जाएगा जिस पर आप 24 अक्टूबर को जो नतीजे दिए जा रहे हैं उसके बारे में यहाँ आप क्लिक करके आराम से देख सकते हैं। और साथ ही साथ वर्ली विधानसभा सीट जो कि महाराष्ट्र की सीट के लाइव Exit poll के लिए भी जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया कि ऊपर दिए हुए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। इस विधानसभा चुनाव से जुड़ी जो भी अपडेट आएगी वो मैं आपको देता रहूँगा, आप देखते रहिए InKhabar। धन्यवाद।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।